Welcome to INEXT exam. आज है 12 नवंबर 2022 और 12 नवंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आपको पता है स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे मौलाना अबुल कलाम आजाद और इन्हीं की जयंती होती है 11 नवंबर को, इसलिए हर साल 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। अच्छा, अभी 1 नवंबर को विश्व शाकाहारी दिवस मनाया गया था। 7 भारतीय राज्यों का और 2 केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस भी 1 नवंबर को मनाया गया। ये 7 भारतीय राज्य कौन से हैं? केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। और 2 केंद्र शासित प्रदेश हैं लक्षद्वीप और पुडुचेरी। इनका स्थापना दिवस 1 नवंबर को मनाया जाता है। 2 नवंबर को international day to end impunity for crimes against journalist मनाया गया। 3 नवंबर को राजा राजचोल की जयंती मनाई गई। 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया गया। 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस और शिशु संरक्षण दिवस मनाया गया। 8 नवंबर को विश्व रेडियोग्राफी दिवस और विश्व शहरीकरण दिवस मनाया गया। 9 नवंबर को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया गया। 10 नवंबर को शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस मनाया गया। तो नवंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने किस राज्य में वालोंग मेले का आयोजन किया? तो भारतीय सेना ने स्थानीय लोगों के साथ मिलकर अरुणाचल प्रदेश में वालोंग मेले का आयोजन किया। तो उस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब अरुणाचल प्रदेश, तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra. अभी पूर्वोत्तर का पहला एक्वा पार्क अरुणाचल प्रदेश में स्थापित किया जाएगा। अरुणाचल प्रदेश में कुंड लोहित नदी पर भगवान परशुराम की इक्यावन फीट ऊँची प्रतिमा स्थापित की जाएगी। अप्रैल 2022 में जीएसटी राजस्व संग्रह में अरुणाचल प्रदेश टॉप पर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिम्स्टेक के कृषि मंत्रियों की दूसरी बैठक की मेजबानी किसने की है? तो अभी अपने देश भारत ने न्यू दिल्ली में बिम्स्टेक के कृषि मंत्रियों की दूसरी बैठक की मेजबानी की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। बिम्स्टेक, इसकी फुल फॉर्म क्या है? Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. इसकी स्थापना कब हुई? 1997 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? ढाका में। अच्छा, ये बिम्स्टेक है क्या? बंगाल की खाड़ी के आसपास के सात देशों का समूह है बिम्स्टेक। अब सात देशों का समूह है तो ये सात देश कौन से हैं? बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। इन सात देशों का समूह है बिम्स्टेक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नबी टेक्नोलॉजीज ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो नबी टेक्नोलॉजीज ये क्या करती है कंपनी? तो ये पर्सनल लोन, व्हीकल लोन, इस तरह के लोन प्रोवाइड करती है। इसने अभी एम एस धोनी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी स्केचर्स इंडिया ने कृति सेनन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। प्रमुख एडटेक कंपनी बायजूस ने लियोनेल मेसी को एजुकेशन फॉर ऑल पहल का ग्लोबल एम्बेसडर नियुक्त किया। फीफा 2022 में रणवीर सिंह को भारत का एम्बेसडर बनाया गया। बोरो प्लस क्रीम का ब्रांड एम्बेसडर अक्षय कुमार को नियुक्त किया गया। पिंटोला ये एक पीनट बटर की कंपनी है, इसने सूर्य कुमार यादव को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। फायर वोल्ट ने विजय देवरकोंडा को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में India agri business best state award किसने जीता है? तो India agri business best state award अभी हरियाणा ने जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब हरियाणा, तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अभी हरियाणा सरकार ने टीओएफआई कार्यक्रम शुरू किया। जो प्राकृतिक वन क्षेत्र हैं उनके आसपास के रीजन में वन क्षेत्र डेवलप करने के लिए ये टीओएफआई कार्यक्रम हरियाणा सरकार ने शुरू किया। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने ए उपहार पोर्टल और सीएम डैशबोर्ड लॉन्च किया है। हरियाणा सरकार ने पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य कर दिया है। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय में हरियाणा सर्वश्रेष्ठ राज्य घोषित किया गया। अच्छा, हरियाणा में कालेश्वर नेशनल पार्क है, सुल्तानपुर नेशनल पार्क है, खोली रैतन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बेर शिकारगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, चिलचिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। इतना आप हरियाणा के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र कौन सा बना है? तो हिमाचल प्रदेश का टसीगंग दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र बन गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में है और ये पहली बार मतदान केंद्र बना है। इसकी ऊंचाई कितनी है? पंद्रह हजार दो सौ छप्पन फीट। कितना? पंद्रह हजार दो सौ छप्पन फीट। अब ये हिमाचल प्रदेश में है। तो हिमाचल प्रदेश में इलेक्शन से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बताया था। स्वतंत्र भारत के सबसे एज्ड मतदाता श्याम शरण नेगी ने अभी हिमाचल प्रदेश में मतदान किया और उसके अगले दिन उनका निधन हो गया। 106 वर्ष की उम्र में श्याम शरण नेगी का निधन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मिडिल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव के लिए 2.5 अरब डॉलर की प्रतिबद्धता जताई है? तो सऊदी अरब ने अभी मिडिल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव के लिए 2.5 अरब डॉलर की प्रतिबद्धता जताई। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब सऊदी अरब, तो ये है मैप में सऊदी अरब। सऊदी अरब की कैपिटल क्या है? रियाद। सऊदी अरब की करेंसी क्या है? Saudi riyal. और सऊदी अरब के प्रेजेंट टाइम पे किंग कौन है? मोहम्मद बिन सलमान। कौन है? मोहम्मद बिन सलमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईएमएफ किस देश को आर्थिक संकट से निपटने के लिए 4.5 बिलियन डॉलर का ऋण प्रदान करेगा? तो अभी आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड बांग्लादेश को आर्थिक संकट से निपटने के लिए 4.5 बिलियन डॉलर का ऋण प्रदान करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब बांग्लादेश, तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल्ला हामिद। अभी बांग्लादेश में वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन शुरू होगा। बांग्लादेश के क्रिकेटर रूबल हुसैन ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज बने हैं तमीम इकबाल। अच्छा, वसीफा नाजरीन ये केटू फतेह करने वाली बांग्लादेश की पहली महिला बनी है। और बांग्लादेश के खिलाड़ी हैं तमीम इकबाल, इन्होंने अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में India stone mart international exhibition के ग्यारहवें संस्करण की मेजबानी कौन करेगा? तो अभी Jaipur India stone mart international exhibition के ग्यारहवें संस्करण की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एएसआईसी मातृत्व लाभ के लिए ऑनलाइन पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं भूपेंद्र यादव। इन्होंने एएसआईसी, ईएसआईसी की फुल फॉर्म क्या है? Employees state insurance corporation, ASIC मातृत्व लाभ के लिए ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने 10 नवंबर को बाजरा दिवस के रूप में मनाया है? तो अभी उड़ीसा ने 10 नवंबर को बाजरा दिवस के रूप में मनाया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। उड़ीसा के जनजातीय क्षेत्र में बाजरा एक प्रमुख फसल है, इसीलिए उड़ीसा में ये बाजरा दिवस मनाया जाता है 10 नवंबर को। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप, और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप किया गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? 1 अप्रैल को। अभी बाजी राउत राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन उड़ीसा में हुआ। उड़ीसा सरकार ने बच्चों के अनुकूल पुलिस थानों की घोषणा की है। आपदाओं से निपटने के लिए उड़ीसा आपदा प्रबंधन योद्धा तैयार करेगा। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने किसानों के लिए पहला कृषि क्रेडिट पोर्टल सफल लॉन्च किया। उड़ीसा सरकार ने संविदा भर्ती को समाप्त किया है। अच्छा, अश्विनी वैष्णव ने भुवनेश्वर में भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रेक का उद्घाटन किया। उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वैशीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। उड़ीसा में चिल्का लेक है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। अच्छा, यूनेस्को ने उड़ीसा के दो गांव को सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गांव कौन से हैं? न्यूलिया शाही और वेंकट रायपुर। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। अच्छा, उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने एमएसएमई के लिए मर्चेंट वन अकाउंट लॉन्च किया है? तो अभी कोटक महिंद्रा बैंक ने एमएसएमई यानी कि micro small and medium enterprises के लिए मर्चेंट वन अकाउंट लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब कोटक महिंद्रा बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 1985 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? उदय कोटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अरुणा मिलर किस अमेरिकी राज्य के उपराज्यपाल का पद संभालने वाली पहली भारतीय अमेरिकी बनी है? तो अरुणा मिलर ये अमेरिका के मैरीलैंड में उपराज्यपाल का पद संभालने वाली पहली भारतीय अमेरिकी बनी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये है अरुणा मिलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहली बार भारत और आसियान के किन मंत्रियों के बीच सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है? तो अभी पहली बार भारत और आसियान के रक्षा मंत्रियों के बीच 2023 की शुरुआत में सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने 2022 पुरुष एकल पेरिस मास्टर्स खिताब जीता है? तो अभी एक टेनिस प्लेयर हैं होलगर रूने, इन्होंने विश्व के नंबर वन नोवाक जोकोविच को हराकर 2022 पुरुष एकल पेरिस मास्टर्स खिताब जीता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब होलगर रूने ने जीता, तो इमेज में देख लीजिए, ये हैं होलगर रूने। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में 9 नवंबर को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? तो अभी उत्तराखंड का स्थापना दिवस 9 नवंबर को मनाया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है 2023 खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी कौन करेगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना। आज की वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।
आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सफर करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। INEXT exam always with you. Thanks for watching.